हेलो फ्रेंड्स यह सुकतीप तनेजा चनल है तो फ्रेंड्स इस वीडियो में जो है हम अन्बॉक्सिंग करेंगे और आपको डेमो देंगे तो फ्रेंड्स यह हमारे पास मिनी अल्टरा सोनिक वाशिंग मशीन तो फ्रेंट्स ये परकार की पॉकेट में आने वाशिंग मशीन है और इसका जो साइड जो है सिरफ 5.1 इंच है तो आप ये देख सकते हैं आपको जस्ट इसको किसी भी वाटर की जो बाल्टी होती है इसमें डाल कर आप एक किलो ग्राम तक कपड़े अपने दो सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स इसमें हमें क्या-क्या मिलता है तो सबसे पहले इस बॉक्स में जो है आपको ज्यादा कुछ भी नहीं लिखा हुआ सब कुछ चाइनिज भाक्षा में लिखा हुआ है तो हमने इसकी रैपिंग काट दी है और ये जागा कुछ भी नहीं पता चलेगा आपको सिर्फ ये पता चल जाएगा कि एक केजी तक आप कपड़े इसमें डाल सकते हैं और ये आप चीजे दो सकते हैं जैसे सॉक्स, ड्रैसे, शर्ट्स, टीशर्ट पगार आप इसमें दो सकते हैं और इसको कैसे आपने दोना है ये दूर रहें, इसमें हाथ ना डालें, तो चलिए फ्रेंड्स, अब जो है हम देखते हैं ये हमारी मशीन कैसी है, पिर आपको हम ये पावर बैंक से चला कर भी दिखाएंगे, आप इसको किसी भी पकार पे पावर बैंक या मोबाइल अडप्टर से चला सकते हैं, ये हमारी बहुत ही यूनीक मशीन है और प्राइज वाइज देखेंगे तो यही तरह से चोदा सो रिपैक्टी है में ओनलाइन मिली है तो क्वाल्टी काफी अच्छी है और में भी यह वाटर प्रूफ बोडी है कि इसमें जो है पानी ना चला जाए और यह इसका कह सकते हैं केमल है जो और इसको हम ओन कर देते हैं तो आप इसके अवाज सुन सकते हैं बहुत ही नौइजी है और बहुत ही पावर्फुल है तो आपको जर्स बाल्टी में जू टांगना होता है और ऐसे आपकी कफ़ड़े दोएगे तो आप जो हम आपको इसकी टेस्टिंग करके दिखाएंगे दिखाएंगे, यह पंदरा सेकिंड में आपनी डिर्light चेंज करती है, तो एक साइड मूब करेगी फिर फंदरा सेकिंड के बाद आप दूसरी तरभ मूब करेगी और इसमें तीस मीनिट का टाइमर होता है तीस मीनिट बाद उम अपने आप शट डाउन हो जाएगी फिर आ 12 से मोबाइल आडप्टर या पावर बैंक से री कोनेक्ट करना पड़ेगा और यह जैसे हमने आपको पताया था कि 15 सेकिंड में जो है अपनी डिरेक्शन को चेंज करती रहती है तो फ्रेंट्स इसमें किसी परकार की कोई वरंटी नहीं है तो बहुत ही अच्छा डिजाइन ह अब आपको इसकी टेस्टिंग कप्डों पर दिखाएंगे और यह सिर्फ एक किलो गराम तक के ही कपड़ों को दो सकती है जालिए फ्रेंट्स उस छोटी मिनी मशीन की टेस्टिंग के लिए जो है हम पहले पानी भर देते हैं इस टब में और फिर आपको बिना कपड़े ड आपको प्रोपर दोकर दिखाएंगे तो पानी भरे का दुजार करते हैं तो फ्रेंट्स यह हमारा जो है पानी अर चुका है और हम टांगने की बजाए मशीन को नीचे रखकर चला कर देखते हैं कि क्या वह सच-बुच काम करती है कि तो यह हम अपनी मशीन जो है पानी में करेंगे और आप अच्छी तार का इस्त Allow करें मतलब कोई बढ़िया ढहत जुगन करें कि हमके वीडियो बनाने के लिए को रिए और इसको ़छ हम चाँक अब हमस्य करें आप अभी और आप पानी में यहाइक डिपनी करें और इसको क्रेंगे तो इस मशीनिंके साथ बहुत कोशिश कर रहे हैं ना पानी के अंदर जा रही है ना यह किनारे पर टिक रही है और इसा कोई प्रेंप लगा करना पड़ेगा या कोई प्लिप लगानी पड़ेगी तो दिक्कत है सैटिक कर लेगी यू नहीं हो जाए तो बहतर है तो यह हो जाए तब भी चलेगा तो हम जो हैसमें आप कुछ कपड़े डाल देते हैं शायद उसे कुछ बात परें तो यह हम कपड़े डादे हैं शायद पुछ आप पुजाए कुछ पता नहीं पाफी लोग कैसे सट कर लेते थे आसाल सी लगानी पड़े भी या तो बिल्कुछ जाहिए ना तो इसको यूज चला कर देख लेते हैं क्या होता है अगर फुरा तर यूज करते हैं और इसके उखता है ऐसे कर दो कि एक निक्या होता है बहुती मुश्किन हो रहा है इसको शाट करना कर दो कर दो करें तो इसके एक साइड हमने लगा दिया है यह देखिए अब जो है हमने यह उतार के फिर इसको चुटाना है तो देखें यह काम करता भी है कि नहीं तो थोड़ी बहुत मुश्किल आ रही है साइडिंग अबने में हमने जो है एक्स्ट्रा जो कवर है टेप का उतार दिया है और आप हम चुका कर देखें जब भी आप यह करें तो सूखी बाल्टी में करें पानी वाली में ना करें तो यह जाए और यह जाए जाए और यह जाए पक्टाएगी तो फ्रेंज फाइनली जो है हमारी जो मिनी वाशिंग मशीन है वो इस बाल्टी से बग गई है तो काफी टेब अमने लगाई है और सुखे अरिया में लगाई है तो जब भी आप यह जब डेडने इस मशीन को लगाना है करना क्या है जब आपका बिल्कुल ये खाली हो तब ये आप इसको चिपकाए और एक बार यूज करने के बाद आपको ये टेप फिर से हाटा के दुबारा लगाने पाने की ये थोड़ी को तीकता थे आती है अब आप पानी फिर से बरते है तो यहां तक हम पानी बंद कर देते हैं और आप मशीन को चला कर देखते हैं कि यह कैसा काम करती है पानी में तो इसको जरस्ट आपने ओन करना है यह शायद हमारा पानी इसमें चला ना जाए हमारे यह जो पार से खड़ाबना हो जाए है तो यह पानी हार होगा है यह दिकर रहे तुट पड़ा वो दो और और पानी में दिकरना पड़ेगा तभी यह शायद करेगी तो इसके पानी प्राइब करना पड़ेगा इसको पिजी करें हमारी मशीन जो है क्या सकते हैं फाइनली लग ही गई टैप जो हमरे यह बॉक्त है इसके किनारे से अमने बड़ी मुश्कित से लगाया है तो जो कार की डबल टेप हाती है उसे अप आपको चिप्ठाना होगा और यह देखिए हमारे कपड़े जो है आप देखिए कैसे दो रही है तो इसमें जो है टीस मिनट में आट्रमेटिक लिए ओफ हो जाएगी और हर 15 सेकिल में जो है यह अपनी रेलेक्शन चेंज करती है तो कह सकते हैं कि एक सस्ता और पोटेबल जुगार है बट दिक्कत यह है कि इसको बाइटी के साथ चिप्ठाना थोड़ा बहुत एक ट्रिक्की काम है और जो की हो सकते है कि स्काटिंग में आपको दिक्कत आए तो जो कार में टेप इस्तिमाल होती है डवल स्राइडिक वह आप थोड़ा सा बढ़ी रहा सा ले और पर चिपका कर फिर आप अपने कपड़े धोर सकते हैं तो कपड़े धोने में इसको शायद 15 से 20 मिनट लग सकते हैं वो भी सिरफ एक किलोग्राम के कपड़ों के लिए तो इतना बहतर पोड़क नहीं है इतना काव्याब नहीं है टेक्निकरी आपर कह सकते हैं आपकी लाइ तो आप इस पर्ड़क को हमारे दीय होए लिंट से और आइन हम्जान से खरी सकते हैं अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब ने किया को आप कर सकते हैं तो ये हमारा जो चैनल है शुदी तरने जा इसके लिए आपर रैड सब्सक्राइब लिका हुआ है इसको आपने तो यह हमारा चैनल सब्सक्राइब हो गया अगर आप हमारी लेटस्ट वीडियो का अपडेट चाहते हैं तो यह बैल वाला आइकन है इसको आपने टाश करना है तो आप जो है सारे नोटिफिकेशन आपके मोबाल पर या टेबलेट पे आएंगे